आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shri Ram classes में। और इस वीडियो में हम बात करेंगे कलाम अकेडमी सीकर की ओर से जो Kalam Pre REET 3.0 का आयोजन किया गया था 10 जुलाई 2000 10 जुलाई 2022 को जो kota और Udaipur शहर में जिसका आयोजन किया गया था उसका ये पेपर है। और इसमें हम हिंदी के 30 प्रश्नों की चर्चा करने वाले हैं। जो भाषा प्रथम हिंदी के रूप में आपके 30 प्रश्न पूछे गए थे, इन सभी के आपके इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे और आंसर की, की बात करेंगे। साथ ही इसमें जो आपको उत्तर बताए जाएंगे वे वही उत्तर है जो आपके कलाम अकेडमी की ओर से बताए गए हैं। तो ये वीडियो जिन्होंने ये पेपर दिया उनके लिए भी उपयोगी है और जिनके 23 और 24 जुलाई को जो REET का एग्जाम है उनको तो ये वीडियो ज़रूर देखना चाहिए ताकि उनके मूल्यांकन हो सके कि उनकी तैयारी किस लेवल पर हुई है। 30 प्रश्नों की इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे। आपके 30 में से कितने प्रश्न सही होते हैं कमेंट करके ज़रूर बताना। तो सबसे पहला प्रश्न जो आएगा आपके इस गद्यांश पर आधारित है जो 31 से 35 तक के प्रश्नों के उत्तर देने आपको। तो इस वीडियो को आप पॉज करके ये पूरा गद्यांश पढ़ सकते हैं। हम सीधे ही जिसके प्रश्नों के ऊपर चलते हैं। तो 31 नंबर प्रश्न है जो व्याकरण पर आधारित है पूरा। राष्ट्रभक्ति शब्द में समास कौन सा है? राष्ट्रभक्ति तो अव्ययीभाव समास है, बहुव्रीहि समास है, द्वंद्व समास है या फिर तत्पुरुष समास है। तो इस राष्ट्रभक्ति शब्द में जो समास है वो आपका तत्पुरुष समास है। करेक्ट आंसर हो जाएगा इसमें आपका तत्पुरुष। 32 नंबर प्रश्न है कि सर्वोपरि शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? सर्वे प्लस ऊपरी, सर्व प्लस ऊपरी, सा प्लस ऊपरी, सर्वो प्लस परी। तो इसका जो सही उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। सर्वोपरि में संधि विच्छेद सर्व प्लस ऊपरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गौरव शब्द में कौन सा प्रत्यय है? तो गौरव शब्द में अ प्रत्यय है, ए प्रत्यय है, अ प्रत्यय है या फिर व प्रत्यय है। तो इसमें जो प्रत्यय जो है उसमें अ प्रत्यय है। आपको इसका मूल शब्द क्या है उसका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। इसे गौरव शब्द में अ प्रत्यय है, कौन सा प्रत्यय है? अ प्रत्यय है। इस गौरव शब्द में जो अ प्रत्यय है तो इसका मूल शब्द आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। और ये जो शब्द हैं, जो इसका मूल शब्द है वो आज के दिन के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट भी है। आषाढ़ पूर्णिमा के दिन जो महत्वपूर्ण होता है उसी के आधार पर आपको हिंट दिया जा रहा है। तो आप इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए कि इसमें मूल शब्द क्या है। वैसे इसका प्रत्यय जो है वो आपके अ है। प्रश्न संख्या 34, अनुयायी का विलोम क्या होगा? तो अनुयायी का विलोम पूछा है तो निर अनुयायी, विरोधी, शत्रु या फिर अन अनुयायी। तो अनुयायी का जो विलोम है वो आपके हो जाएगा विरोधी। अनुयायी का मतलब उसका साथ देने वाला, पीछे पीछे चलने वाला, और बाकी इसका विलोम हो जाएगा आपके विरोधी। मनुष्य शब्द में किस प्रकार की संज्ञा का उदाहरण है? व्यक्तिवाचक, भाववाचक, जातिवाचक, गुणवाचक। तो मनुष्य शब्द में जो संज्ञा है वो आपके जातिवाचक।
तो मनुष्य शब्द में जो संज्ञा है वो आपके जातिवाचक संज्ञा का उदाहरण है। फिर उन छत्तीस से उनचालीस तक के जो प्रश्न हैं इनके उत्तर वापस आपको गद्यांश पर आधारित ही देने हैं। वीडियो को पॉज करके आप इस गद्यांश को पढ़ सकते हैं। हम सीधे ही व्याकरण पर आधारित प्रश्नों की ओर चलते हैं। प्रश्न संख्या छत्तीस, निम्न में से कौन सा शब्द जिसका वचन तथा लिंग किसी भी परिस्थिति में नहीं बदलता है? क्षमा, कन्या, पुत्र, भाई। इसका जो सही उत्तर वो आपके हो जाएगा क्षमा। इसका लिंग वचन किसी भी काल परिस्थिति में नहीं बदलता है। सैंतीस नंबर क्वेश्चन है, कौन सा पुल्लिंग में असंगत है? यानी कि तीन तो पुल्लिंग है, एक पुल्लिंग नहीं है। रक्त, वंश, आकांक्षा और भीष्म। इनमें से जो आपके आकांक्षा है वो ये पुल्लिंग शब्द नहीं है, बाकी तीनों ही जो आपके पुल्लिंग शब्द हैं। अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, वो भी ब्रह्मचारी थे। वाक्य में जो रेखांकित शब्द दे रखा है ब्रह्मचारी, इसका तात्पर्य क्या है? ब्रह्मा में विलीन है, सात्विक जीवन को जीने वाला है, ब्रह्मा को न मानने वाला है और केवल भक्ति करने वाला है। तो ब्रह्मचारी का मतलब इस गद्यांश के आधार पर क्या हो जाएगा? सात्विक जीवन को मानने वाला। उनचालीस नंबर क्वेश्चन है कि भीष्म ने बचपन में पिता की गलत आकांक्षाओं की तृप्ति के लिए भीष्म भीषण प्रतिज्ञा की थी, तो वाक्य में कौन सा काल है? सामान्य भूतकाल है, अपूर्ण भूतकाल है, पूर्ण भूतकाल है या संदिग्ध भूतकाल है? तो इसका जो बिल्कुल सही उत्तर वो आपके हो जाएगा पूर्ण भूतकाल। ठीक है, प्रतिज्ञा की थी तो इसमें आपके हो जाएगा पूर्ण भूतकाल। ये चालीस नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या चालीस, जो किए हुए का उपकार माने उसके लिए एक शब्द में क्या कहा जाता है? उपकारी कहते हैं उसको, परोपकारी कहते हैं, कृतज्ञ कहते हैं और कृतज्ञ कहते हैं। जो किए हुए का उपकार माने उसको क्या कहा जाता है? कृतज्ञ कहते हैं। और जो किए हुए का उपकार न माने उसको क्या कहा जाता है? इसका उत्तर आपको कमेंट करना है। इकतालीस नंबर क्वेश्चन व्याकरण पर ही आधारित है ये कि सीता अपने पति से झगड़ा कर रही थी, इस वाक्य में आपको उद्देश्य बताना है। तो सीता पति कर रही थी या अपने, तो इसमें जो वाक्य का उद्देश्य है वो आपके हो जाएगा सीता। आकाश सिर पर उठाना मुहावरे का अर्थ क्या है? असंभव कार्य करना, बहुत शोर करना, प्रेम प्रकट करना, भारी वस्तु को उठाना। इसका जो बिल्कुल सही उत्तर है आकाश सिर पर उठाना मुहावरे का अर्थ बहुत शोर करना। तैंतालीस नंबर क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सी लोकोक्ति नहीं है? आप भला तो जग भला, इन तिलों में तेल नहीं, कभी घी गना तो कभी मुट्ठी चना और आंचल पसारना। तो बाकी तो कोई कन्फ्यूज़न है नहीं, लेकिन आपको इस मुट्ठी चना और आंचल पसारना में आपको जो कन्फ्यूज़न हो सकता है। तो जिसके लास्ट में ना आता है, इनकी क्रिया आती है, वो मुहावरा होता है। तो इसमें आंचल पसारना एक, इसमें पसारना जो आपके क्रिया है, इसलिए यह आपके एक मुहावरा हो जाएगा आंचल पसारना।
लोप चिन्ह कौन सा है? लोप चिन्ह बताना इनमें से, तो सही उत्तर हो जाएगा आपका सी नंबर ऑप्शन। पैंतालीस नंबर क्वेश्चन, इनमें से कौन सा उपवन का पर्यायवाची शब्द नहीं है? बगीचा है, गुलशन भी है, वाटिका भी है, लेकिन पुष्पधनवा जो है आपके पर्यायवाची शब्द इस उपवन का नहीं है। छियालीस नंबर क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सा शब्द विदेशी नहीं है? किताब है, सिनेमा भी है और संतरा भी है। इसका मतलब एक गमला जो है वो आपके विदेशी शब्द नहीं है। सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है कि सहदेव पढ़ाई करता है, अर्थ के आधार पर यह किस प्रकार का वाक्य है? सरल वाक्य, विधानार्थक वाक्य, मिश्र वाक्य, ज्ञानार्थक वाक्य। तो इसमें जो सहदेव पढ़ाई करता है अर्थ के आधार पर ये विधानार्थक वाक्य का उदाहरण है। प्रश्न संख्या अड़तालीस, अब आपके जो शिक्षण विधियों के प्रश्न पूछे जाएंगे, ठीक है, शिक्षण विधियों के। और शिक्षण विधियों के प्रश्न के लिए आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट एक सूचना है कि 2011 से लगाकर 2021 तक अब तक जितने भी आरटेट और रीट हुए हैं उनमें भाषा प्रथम और भाषा सेकंड हिंदी के जितने भी शिक्षण विधियों के प्रश्न पूछे गए हैं उन सभी का एक घंटे का पूरा वीडियो है और वो वीडियो मैंने अपलोड कर रखा है, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा। वहाँ से वो वीडियो आप ज़रूर देखिए वीडियो देखने के बाद में, ताकि आप जो शिक्षण वीडियो के प्रश्न अधिक से अधिक सही कर पाएँ और आपको पता चलेगा कि शिक्षण वीडियो के प्रश्न किस प्रकार जो रिपीट होते हैं और वो वही प्रश्न बार बार पूछे जाते हैं। तो आप अगर वो वीडियो पूरा देखेंगे तो ये दावा है कि उसमें 10 से 12 प्रश्न, इससे और अधिक प्रश्न आप जो सही कर जाएंगे उस एक वीडियो देखने के बाद ही। तो वो वीडियो आप ज़रूर देखें। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन है कि लिखना सिखाने से पूर्व बालकों को चित्रकला सिखानी चाहिए क्योंकि अक्षर भी चित्र है, यह मत का समर्थन किसने किया? देखो ये भी प्रश्न जो पूछा हुआ है, तो कलाम अकेडमी की ओर से ये प्रश्न पूछा हुआ ही डाला गया है। तो महात्मा गांधी, अरविंद घोष, विवेकानंद और विनोबा भावे। सही उत्तर हो जाएगा इसका महात्मा गांधी। उनपचास नंबर क्वेश्चन भी पूछा हुआ है शिक्षण विधियों का कि हिंदी भाषा कौशल का स्वाभाविक और मनोवैज्ञानिक क्रम कौन सा है? तो सुनना, पढ़ना, बोलना, लिखना, बोलना, लिखना, पढ़ना, सुनना, सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना और बोलना, पढ़ना, सुनना, लिखना। अगर आपको चार अक्षर याद है, सुबोपली, सुबोपली, तो आपके इस हिंदी और संस्कृत के कम से कम दो प्रश्न आपके सही हो जाएंगे। इस क्रम को आप याद कर लें, सुबोपली, तो सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना, यही है जो मनोवैज्ञानिक क्रम है। सबसे पहले सुनना, अंतिम कौन सा है, लिखना। तो इसमें आ जाएगा सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना। लेकिन एक ऐसे व्यक्तित्व हुए हैं जिन्होंने सुनना, बोलना, लिखना, पढ़ना बताए हैं, जिन्होंने सुनना, बोलना, लिखना, पढ़ना बताए हैं। तो ये किसके द्वारा बताए गए हैं वो आप कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताएं।
उन्होंने कहा कि पढ़ना सीखने से पहले लिखना ज़रूरी है, तो ये किसके द्वारा कहा गया था, इसका उत्तर आपको कमेंट करना है। पचास नंबर क्वेश्चन है कि भाषा शिक्षण में साहित्यिक समालोचना किस विशिष्ट उद्देश्य से संबंधित है? तो ऑप्शन है इसमें ज्ञानात्मक उद्देश्य, कौशलात्मक उद्देश्य, अर्थग्रहण उद्देश्य और अभिरुच्यात्मक उद्देश्य। तो भाषा शिक्षण में साहित्य की समालोचना, तो ये आपके अभिरुच्यात्मक उद्देश्य से संबंधित है। भाषा शिक्षण के उपागम, ये भी प्रश्न पूछा हुआ है, पाठ संसर्ग उपागम और रचना शिक्षण उपागम, ए और बी दोनों इनमें से कोई नहीं। तो भाषा शिक्षण के उपागम दो होते हैं, एक तो पाठ संसर्ग उपागम और एक रचना शिक्षण उपागम, इसका मतलब ए और बी दोनों सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये भी पूछा हुआ है कि पाठ्यपुस्तक निर्माण की प्रक्रिया सही चरण कौन सा है? चयन, स्तरीकरण, प्रस्तुतिकरण, स्तरीकरण, चयन, प्रस्तुतिकरण, चयन, प्रस्तुतिकरण, स्तरीकरण और प्रस्तुतिकरण, चयन और स्तरीकरण। इसका जो सही उत्तर है, बिल्कुल सही क्रम है, वो आपके हो जाएगा चयन, स्तरीकरण और प्रस्तुतिकरण। सुमेलित करना, तो ये भी प्रश्न पूछा हुआ ही है कि इनमें से कौन सा सुमेलित है। तो बुलेटिन बोर्ड, देखो ये तो दृश्य सामग्री, तो ये तो आपके गलत हो जाएगा। ओवरहेड प्रोजेक्टर, ये प्रक्षेपित सामग्री, ये बिल्कुल आपके सही है। सीतावादी यंत्र, ये ग्रामोफोन को कहते हैं और ये श्रव्य सामग्री है। मानचित्र केवल दृश्य सामग्री है। तो अपना उत्तर हो जाएगा इसमें ओवरहेड प्रोजेक्टर, ये प्रक्षेपित सामग्री का उदाहरण है। अगला प्रश्न है कि निबंधात्मक प्रश्नों का कौन सा गुण नहीं है? वस्तुनिष्ठता अधिक है और आलोचनात्मक चिंतन पर बल देता है, व्याकरण सम्मत ज्ञान का परीक्षण होता है, अभिव्यक्ति का परीक्षण संभव है। तो इनमें वस्तुनिष्ठता का थोड़ा अभाव होता है, कम होती है वस्तुनिष्ठता। निबंधात्मक प्रश्नों का ये गुण नहीं है, पहला ऑप्शन इसमें सही है। पचपन नंबर क्वेश्चन आपका इसमें, प्रश्न संख्या पचपन कि सतत व व्यापक मूल्यांकन का उद्देश्य क्या है? तो केवल विद्यार्थी की उपलब्धि पर ध्यान देना, शिक्षक केंद्रित शिक्षण सुनिश्चित करना, केवल ज्ञानात्मक पक्ष का मूल्यांकन करना और शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को विद्यार्थी केंद्रित बनाना। तो इसका डी वाला उत्तर भी इसमें सही है। जो हिंदी की शिक्षण विधियों का मैंने वीडियो बनाया कम से कम एक घंटे का, उससे पहले एक वीडियो मैंने और अपलोड कर रखा है 2011 से लगाकर 2021 तक, अब तक के जितने भी पेपर हुए हैं आर टी रीट के, उसमें बाल विकास के जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं लेवल फर्स्ट और सेकंड का, तो 45 मिनट का वीडियो, तो वो एक बार वो भी आप ज़रूर देखें, उसका भी लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा। तो ये दोनों वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अगर आप दोनों वीडियो देखते हैं तो आपके काफ़ी अच्छे मार्क्स जो पात्रता परीक्षा के लिए हासिल हो जाएंगे। चलते हैं छप्पन नंबर क्वेश्चन में। ऐसा परीक्षण जो विद्यार्थियों की कठिनाइयों के कारण का व्यक्त करने के लिए बनाया गया जाता है, क्या कहलाता है? उपलब्धि परीक्षण, योगात्मक परीक्षण, निदानात्मक परीक्षण, नियोजनात्मक परीक्षण। तो जो कठिनाइयों के कारणों को व्यक्त करने के लिए, तो वो आपके हो जाएगा कारणों का पता लगाने के लिए निदानात्मक परीक्षण किया जाता है।
अच्छा, जो कठिनाइयों का कारणों का पता लग जाता है तो उसको दूर करने के लिए, कारणों कठिनाइयों को दूर करने के लिए कौन सा शिक्षण किया जाता है, इसका उत्तर आपको कमेंट करना है। ब्लूम के मूल्यांकन उपागम का सम्मिलित तत्व नहीं है। शिक्षण के उद्देश्य, विषय वस्तु, अधिगम, अनुभव और व्यवहार में परिवर्तन। तो विषय वस्तु इसमें सम्मिलित नहीं है, बाकी तीनों इसका सही आंसर है। आगमन विधि के रूपों की संख्या कितनी है? तो दो, तीन, पाँच और चार। तो आगमन विधि के दो रूप होते हैं। कौन कौन से रूप होते हैं अगर आपको पता हो तो कमेंट बॉक्स में लिख देना। उनसाठ नंबर प्रश्न है कि खंडान्वयन विधि में भाव का स्पष्टीकरण किसके द्वारा किया जाता है? समीक्षा द्वारा, तुलना द्वारा, प्रश्नोत्तर द्वारा और व्याख्या द्वारा। खंडान्वयन विधि का ही दूसरा नाम है प्रश्नोत्तरी विधि, तो इसका उत्तर हो जाएगा प्रश्नोत्तर द्वारा। अंतिम प्रश्न आज का ये इस शिक्षण इसमें हिंदी के प्रश्नों का कि हिंदी शिक्षण, हिंदी भाषा शिक्षण का सिद्धांत नहीं है। क्रियाशीलता का सिद्धांत है, प्रेरणा का सिद्धांत है, रुचि का सिद्धांत, ये प्रश्न आया हुआ है। आत्मनिष्ठता का सिद्धांत इसका सिद्धांत नहीं है। तो ये साठ प्रश्न, प्रश्न संख्या इकतीस से लगाकर हमने साठ की चर्चा कर ली। इससे पहले मैंने साइकोलॉजी के तीस प्रश्नों का वीडियो अपलोड कर रखा है, आप कमेंट बॉक्स में या फिर वीडियो सेक्शन में जाकर वो भी जरूर देखें। और वो दोनों वीडियो जो एक घंटे का और पैंतालीस मिनट का है, शिक्षण विधि और सीडीपी का, वो वीडियो आप ज़रूर देखें, आपको पात्रता परीक्षा में जो काफ़ी हेल्प मिलेगी। जल्दी मिलेंगे आपको एक अगले वीडियो में एक नए वीडियो के साथ। तब तक जय हिंद, जय भारत।